सिख परिवारों में भी एक समय विवाह के कुछ सालों तक एक बहू को घूंघट में रखने का प्रचलन जोरों पर था। ससुर जेठ या पराए मर्द के सामने घूंघट नहीं हटाना, यह भी सख्त हदायत दी जाती थी। कहीं कहीं गांवों में आज भी कुछ सिख महिलाएँ घूंघट में नजर आती हैं। घूंघट का प्रचलन हिंदू सिख महिलाओं दोनों में रहा है, पर आज नहीं है, क्योंकि इसमें समय के साथ जरूरी परिवर्तन हुआ है। जिस कारण अपनी शिक्षा के चलते हिंदू सिख महिलाएँ तो समय के साथ इस घूंघट लेने के पाखंड भरे रवैये से बाहर निकलने में सफल रही हैं, पर मुस्लिम महिलाएँ अपनी अशिक्षा के कारण आज भी वहां की वहां फंसी हुई हैं। क्या कोई समझदार व्यक्ति शिक्षा से जरूरी हिजाब को मानेगा? पहले हिजाब, फिर किताब, मूर्खता है। ऐसा क्या है बुरके और हिजाब में कि इसका इतना समर्थन हो रहा है? मुझे तो यह मात्र धार्मिक जिद का मामला लगता है। बुरके और हिजाब के शुरुआती चलन के कुछ कारण रहे होंगे, जो सही हो सकते हैं, लेकिन आज मुस्लिम महिलाओं को ऐसी सुरक्षा की क्या जरूरत है? एक हिंदू, सिख, ईसाई और अन्य धर्म की महिलाओं को अगर ऐसे पर्दों की जरूरत नहीं है तो मुस्लिम महिलाओं को इसकी इतनी जरूरत क्यों है? समझ से परे है। हालाँकि मुस्लिम महिलाओं में भी इसके अपवाद मिलते हैं, जो बुर्का और हिजाब नहीं पहनती, पर जो मुस्लिम महिलाएँ बुर्का या हिजाब नहीं पहनती, वो भी इसका जन तक विरोध करने की हिम्मत नहीं रखती। मुस्लिम धर्म में बुर्के और हिजाब को धर्म मजहब से संबंधित माना जाता है, पर हैरानी यह है कि बुर्के और हिजाब का तो कुरान में वर्णन भी नहीं है। कुरान में इस बात पर जोर जरूर दिया गया है कि महिला और पुरुष दोनों को इस तरह के कपड़े पहनने चाहिए जो उनकी गरिमा और लाज को बनाकर रखें, यानी महिला और पुरुषों दोनों को कहा गया है। लेकिन इस्लाम धर्म के खुद बने ठेकेदारों और मुस्लिम नेताओं ने समय समय पर लोगों को इस पर गुमराह करने की कोशिशें की है। उन्होंने पुरुषों को तो छोड़ दिया, पर महिलाओं को तीन तलाक जैसी बुराइयाँ और बुरके और हिजाब जैसे वस्त्रों में फंसा कर रख दिया, जो आज जरूरी से ज्यादा मात्र दिखावा बनकर रह गया है। क्योंकि हर कीमती चीज पर्दे में होती है का तर्क भी आधारहीन है, क्योंकि काला धन भी तो पर्दे में होता है, जबकि सफेद धन सबके सामने।